गुड मॉर्निंग फोर्थ क्लास बेटा मैंने आप लोगों को चैप्टर 11 पढ़ाया था इंग्लिश ग्रामर में, जिसमें हमने पढ़ा था द कंजक्शंस के बारे में। कंजक्शंस क्या थे? कंजक्शंस थे ऐसे वर्ड्स जो कि या तो दो, एक वर्ड को दूसरे वर्ड से जोड़ता है, यानी दो वर्ड्स को आपस में जोड़ता है, या फिर एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से जोड़ता है, ठीक है? एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से ज्वाइन करता है, उसको हम क्या कहते हैं? कंजक्शंस कहते हैं। हमने बहुत तरह के कंजक्शंस पढ़े थे, जैसे हमने पढ़ा था and but as well as और बिकॉज़ इस तरह हमने बहुत सारे कंजक्शंस पढ़े थे, ठीक है? तो ये हम लोग लाइव क्लास के टाइम पे ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं तो अभी इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसकी एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस करूँगी, ठीक है? तो देखो फ़र्स्ट है हमारा एक्सरसाइज में ए है pick out the conjunctions in the following sentences यानी कि ये जो हमें सेंटेंसेस गिवन है, इसमें से हमें पता लगाना है कि Conjunction कौन सा है, ठीक है? फ़र्स्ट है do you like tea और कॉफ़ी तुम टी पसंद करते हो या कॉफ़ी तो टी और कॉफ़ी दो वर्ड्स के बीच में एक Conjunction है हमारे पास, वो है और। तो हमने यहाँ लिख दिया कि Conjunction वर्ड कौन सा है? और है। सेकंड है though she is poor she is happy भले ही वो पुअर है, यानी गरीब है, पर वो खुश है। तो यहाँ पर Conjunction वर्ड क्या है? दो है। तो हमने दो लिख दिया। थर्ड है he is clever but lazy वो क्लेवर है और लेकिन लेजी भी है। तो बट इसमें Conjunction था तो हमने बट लिख दिया। Vijay and Suresh are friends तो यहाँ पर विजय और सुरेश इन दोनों को किस वर्ड ने जोड़ा है? एंड वर्ड ने जोड़ा है। तो यानी एंड यहाँ पर Conjunction है। फिफ्थ है he worked hard but failed उसने हार्ड वर्क किया पर वो फेल हो गया। तो इसमें क्या है? Conjunction वर्ड बट है। सिक्स्थ है, Mukesh as well as Meena has passed Mukesh के, मुकेश साथ ही साथ मीना दोनों पास हो गए। तो इसमें Conjunction वर्ड है एज वेल एज सेवेंथ है respect others if you want respect अगर आप रेस्पेक्ट चाहते हो तो आपको भी दूसरों की रेस्पेक्ट करनी होती है। तो यहाँ पर Conjunction वर्ड है इफ़ एट्थ है he reach the station late therefore the train missed तो यहाँ पर Conjunction वर्ड है देयरफॉर वो लोग स्टेशन लेट पहुँचे, इसलिए उन्होंने ट्रेन मिस कर दी। तो यहाँ पर देयरफॉर क्या है? Conjunction है। नाइन्थ है he met me because he wanted my help वो मुझसे मिला क्योंकि उसे मेरी हेल्प की ज़रूरत थी। तो क्योंकि, यानी कि बिकॉज़ टेंथ है I will not help you unless you tell me the truth मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा जब तक कि तुम मुझे सच नहीं बताते। तो जब तक, यानी कि अनलेस यहाँ पर क्या है? Conjunction है। तो यहाँ पर हमने मेंशन कर दिया।
Or, though, but, and, but, as well as, if, therefore, because and unless. ये वर्ड्स क्या हैं? Conjunction है जो कि इन सेंटेंसेस में यूज हुए थे। सेकेंड है join this sentences by using or, because, and, but और येट। यहाँ पर हमें अलग-अलग सेंटेंस दिए हुए हैं और हमें इनको ज्वाइन करना है कंजक्शंस लगा के, और हमें ये भी बताया गया कि कौन-कौन से कंजक्शंस हम लगा सकते हैं। हम और लगा सकते हैं, because लगा सकते हैं, एंड लगा सकते हैं, बट लगा सकते हैं या फिर येट लगा सकते हैं। ये कंजक्शंस हमें इन सेंटेंसेस में लगाना है और इन दो सेंटेंस को सिंगल सेंटेंस बना देना है। तो फर्स्ट था हमारा hurry up full stop, you will get late full stop. तो ये देखो हरी अप अलग सेंटेंस है, you will get late अलग सेंटेंस है, ये दो सेंटेंसेस है और इनको हम ज्वाइन कर देंगे Conjunction के, Conjunction के थ्रू। तो देखो हरी अप और you will get late, जल्दी करो या नहीं तो तुम लेट हो जाओगे। हरी अप और you will get late, हमने यहाँ पर कौन सा Conjunction ऐड किया? और, है ना, ये Conjunction है यहाँ पर। नेक्स्ट है give him medicine he is ill, उसको मेडिसिन दे दो क्योंकि वो बीमार है। तो give him medicine because he is ill, उसको मेडिसिन दे दो क्योंकि वो बीमार है। तो यहाँ पे जो हमने because use किया है ये क्या है? ये Conjunction है। थर्ड है दिनेश अनुज वर फ्रेंड्स, दिनेश और अनुज क्या है? दोस्त है। तो अब यहाँ पर दिनेश और अनुज के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं? दिनेश और अनुज, तो और के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं? एंड। एंड क्या है यहाँ पर? Conjunction है। तो Dinesh and Anuj were friends. Fifth है ही फेल्ड ही वर्कड हार्ड, वो फेल हो गया पर उसने बहुत हार्ड वर्क किया था। तो ही failed but he worked hard, यहाँ पर हमने कौन सा Conjunction यूज़ किया? बट Conjunction यूज़ किया, ठीक है। नेक्स्ट है we couldn't, we could not win the match we did not work hard, हम मैच नहीं जीत सके क्योंकि हमने हमने हार्ड वर्क नहीं किया था। We could not win the match because we did not work hard, यहाँ पर because हमने यूज़ किया Conjunction. सेवेंथ है they could not play cricket it was raining, वो क्रिकेट नहीं खेल पाए क्योंकि बारिश हो रही थी। तो हमने लिखा they could not play cricket because it was raining, यहाँ पर भी कौन सा Conjunction है? Because Conjunction है। Now coming to the next page, इसमें देखिए एट्थ आपसे पूछा है he can not sip this coffee it is too hot, वो इस कॉफ़ी की सिप, कॉफ़ी की सिप नहीं ले पा रहा है, घूंट नहीं ले पा रहा है क्योंकि ये बहुत गर्म है। तो हमने लिखा she, she can not sip this coffee because it is too hot, वो इस कॉफ़ी की सिप नहीं ले पा रही because क्योंकि वो बहुत गर्म है, ठीक है। नाइन्थ है the girl is thin her brother is fat, लड़की पतली है लेकिन उसका भाई मोटा है। तो हमने लिखा the girl is thin but her brother is fat, यहाँ पर बट Conjunction है। टेंथ है Ravi must work hard he will fail, Ravi को वर्क, हार्ड वर्क करना पड़ेगा नहीं तो वो फेल हो जाएगा। तो हमने लिखा रवि मस्ट वर्क हार्ड और he will fail, यहाँ पर और Conjunction हमने यूज़ किया, ठीक है।
सी है choose the most suitable word and fill filling the blanks in the sentences given. तो अब हमें क्या करना है, हमें ऑप्शंस दिए गए हैं और हमें बताना है कि यहाँ पर करेक्ट Conjunction कौन सा लगेगा ब्लैंक के अंदर, हमें फिल करना है। फर्स्ट है Kamal got up late dash he miss the class. Kamal late उठा इसलिए उसने क्लास मिस कर दी, तो हमने क्या लगाया, so he miss the class. ठीक है, he was tired that but he continued work. वो थका हुआ था पर उसने अपने वर्क को कंटिन्यू किया, हमने यहाँ पर बट वाला Conjunction यूज किया। थर्ड है work hard dash you get success. Hard work करो जब तक कि तुम्हें सक्सेस नहीं मिल जाता, तो हमने करेक्ट वर्ड करेक्ट Conjunction कौन सा लगाया, टिल लगाया। फोर्थ है he visited both Delhi and Mumbai. वो दोनों जगह जा चुका है, दिल्ली और मुंबई, तो हमने एंड लगाया। You can go either by bus और बाय ट्रेन। तुम दोनों से जा सकते हो, बस से भी जा सकते हो, ट्रेन से भी जा सकते हो, तो बस और by train. He was punished because he did not complete his homework. उसको पनिशमेंट मिली क्योंकि उसने अपना होमवर्क कंप्लीट नहीं किया था, तो इसके लिए हमने लगाया because. डी है complete the blanks in the given sentences with suitable conjunction. Again हमें ऑप्शंस गिवन है और हमें इन सेंटेंसेस में Conjunction ऐड करना है। Wait for her till she gets ready. उसके लिए इंतज़ार करो जब तक कि वो रेडी नहीं हो जाती, तो यहाँ हमने टिल Conjunction किया है। ये Conjunction आप कैसे पता लगाएँगे कि आपको कौन सा Conjunction यूज़ करना है, उसके लिए आपको सेंटेंस का हिंदी ट्रांसलेशन आना चाहिए, है ना। आप सेंटेंस पढ़ोगे, उसका हिंदी मीनिंग निकालोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर कौन सा Conjunction आना चाहिए। ठीक है, सेकंड है she will come here if she wants to see me. वो यहाँ आ जाएगी अगर वो मुझे देखना चाहती है तो। तो यहाँ पर क्या आएगा, if. He was late although he started early. वो लेट पहुँचा जबकि उसने बहुत पहले स्टार्ट कर दिया था, तो although. Though they were selected they could not get a prize. भले ही उनका सिलेक्शन हो गया पर उनको प्राइज नहीं मिल पाया। She did not meet me early yet I recognised her. वो मुझे पहले नहीं मिली लेकिन फिर भी मैंने उसको रिकग्नाइज कर लिया, यानी पहचान लिया। He did not pay his fee therefore he was not allowed to sit in exam. क्योंकि उसने फीस नहीं दिया था इसलिए उसको एग्जाम में बैठने नहीं दिया गया। सेवेंथ है she is wise yet makes mistake. वो समझदार है लेकिन फिर भी गलतियाँ करती है। I called him but he did not listen. मैंने उसे कॉल किया पर उसने नहीं सुना। They will arrive here soon because the train is not late. वो यहाँ जल्दी पहुँच जाएँगे क्योंकि ट्रेन लेट नहीं है। टेंथ है though poor he is happy. वो भले ही वो गरीब है पर वो खुश है।
तो इस तरह ही हमारा Conjunction पूरा हो गया। Conjunction क्या होते हैं, कैसे हम उनको यूज़ करते हैं, ये हम ऑलरेडी लाइव क्लास में डिस्कस कर चुके थे और अभी इस वीडियो में मैंने आपको इसका एक्सरसाइज पैड करवा दिया। तो ये जो हमने एक्सरसाइज किया है A B C and D, ये आप अपने बुक में और नोटबुक में कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। फिर भी अगर इस चैप्टर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे इंग्लिश ग्रामर की लाइव क्लास के टाइम पर पूछ सकते हैं, मैं आप लोग के जो भी डाउट होंगी उसको क्लियर कर दूंगी। तो आप लोग वर्क कंप्लीट कर लेना। मिलेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.